नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे कि मल्टी लेवल मर्केटिंग में मिटिंग में लोगों को कैसे बुला जाए मल्टी लेवल मर्केटिंग में मिटिंग जान होता है जितने ज्यादा लोग मिटिंग में होंगे, जितना भीड होगा, आपका रिजिस्टेशन करेशी उतना बड़ेगा, उतना ज्यादा लोग जोइन करेंगे, लेकिन अक्षर हम एक गलती करते हैं, कि कोई भी कंसेप्ट में हम अगर काम करते हैं, तो सीधा-सीधा उसका नाम ब हमारा मकसद जुट बोलना नहीं है, हमारा मकसद उनको गुमरा करना नहीं है, हमारा मकसद है उनको 100% सही बात बताना है, जो कि मिटिंग में बता जाता है, लेकिन अगर हम खाली नाम ही बताएंगे उसका, तो क्या होगा, वो कंसेप्ट करके, वो कंपनी करके, कोई अगर छोड़ा है, तो उसे ओर लोग related करेंगे, उसे relate करके फिर बोलेंगे, आरे छोड़ो ऐसा कितना company आते हैं, कितना company जाते हैं, ठीक है, और नहीं आएंगे, लेकिन हम अगर बोलते हैं, कि I use 4P, मैं 4P use करता हूँ, P for project, मैं एक project में हूँ, second fee है, ध्यान से सुनिए आप, first fee है project, second fee है part time, मैं इसे part time करता हूँ, third fee है, potential, इतने बहुत ज़्यादा potential है इस company में, और fourth fee है profit, इसमें बहुत बढ़या profit भी है, तो यह अगर 4P आप use करते हैं, बोलते हैं, कि भाई साब, मैं एक project में हूँ, इसे मैं part time काम कर रहा हूँ, कोई दर दर होता है, P, तो भी कोई मतलब नहीं, लेकिन आपको याद रखना है, part time, project, profit, potential, ठीक है, मैं फिर एक बार आपको बोलता हूँ, ध्यान से सुनिए, आप अगर बोलते हैं, कि भाई साब, मैं एक project में हूँ, जिसे मैं part time कर रहा हूँ, इसमें बहुत ज़्यादा potential है, और profit भी ज़्यादा है, मैं आपको मेरा partner बनना चाहता हूँ, क्या इसका एक meeting है, जो क्या आपका live को change कर सकता है, क्या आप आधा गंटा दे सकते हैं, मेरे partner बनने के लिए और meeting देखने के लिए, इस तरह से अगर invite आप करते हैं, तो उनका आने का chances ज़्यादा रहता है, और एक बात आप ध्यान रखिए, आप अगर तीन लोगों को बुलाएंगे, तीन लोग नहीं भी आ सकते हैं, लेकिन अगर तीस लोगों को बुलाते हैं, तो दस लोग ज़रूर आएंगे, क्यूंकि law average हमेशा काम करता है, 10 is to 4 is to 2, अगर आप दस लोगों को बोलते हैं, तो चार लोग मना कर सकते हैं, लेकिन दो लोग ज़रूर आएंगे, ओके, आसा है कि मेरा ये invitation का process तरीका आपको अच्छा लगा, थैंक यू, बेस्ट अप लॉग,